ने यूक्रेन के दो प्रांत लुहांस्क डोनेस्क को स्वतंत्र देश घोषित कर दिया है। रूस के राष्ट्रपति vladimir putin ने सोमवार को इसका ऐलान किया था। इस ऐलान के साथ ही पुतिन ने लुहांस्क, डोनेस्क और अलगाववादियों के कब्जे वाले इलाके में सेना की तैनाती शुरू कर दी है। पुतिन के इस कदम के बाद ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है, जो अभी जारी है। इमरजेंसी मीटिंग ने भारत ने रूस के कदम पर चिंता जाहिर की। यूएनएससी में भारत के प्रतिनिधि टीएस तिरुमूर्ति ने कहा, इस कदम से शांति और सुरक्षा भंग हो सकती है। यह मसला केवल डिप्लोमेटिक बातचीत के जरिए हल हो सकता है। उधर अमेरिका ने कहा कि रूस का यह कदम यूक्रेन में घुसपैठ का एक बहाना है। हम और हमारे साथी इस बात को लेकर सहमत है कि अगर रूस और ज्यादा घुसपैठ करता है तो उसे जल्द और माकूल जवाब देना चाहिए। यह वो वक्त है जब कोई किनारे पर खड़ा नहीं रह सकता है। वहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर zelensky ने रूस पर शांति वार्ता को बर्बाद करने का आरोप लगाया। देश को संबोधित करते हुए उन्होंने साफ कर दिया कि वो अपने क्षेत्रीय इलाकों को लेकर किसी भी तरह का समझौता नहीं करेंगे। रूस के इस फैसले पर अमेरिका ने भी कड़ी प्रतिक्रिया दी है। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव जेन साकी ने कहा कि राष्ट्रपति जो बाइडेन जल्द ही एक आदेश जारी करेंगे जो अमेरिकी नागरिकों के लुहांस्क और डोनेस्क क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट से रोकेगा। अमेरिका के अलावा ईयू और ब्रिटेन भी पाबंदियां लगाने की बात कह रहे हैं।